देश का सबसे स्वच्छ शहर indore, जितना देश भर में स्वच्छता के लिए, अपने टेक्नोलॉजी में बढ़ोतरी के लिए, साथ साथ अन्य चीज़ों के लिए फेमस है और हाल ही में अब नंबर वन एयरपोर्ट भी बन चुका है, तो कई सारी चीज़ों के लिए अच्छे भाव में तो फेमस है ही, लेकिन indore वो शहर है जिसने अपने इतिहास के पन्नों में कई काले पन्ने भी समेटे हुए हैं और उन काले पन्नों के तरबतर पन्ने खोलने के लिए हम आपके बीच Khabar Bebak में एक वापस से प्रेतावाधित स्टोरी लेकर आए हैं, जिसे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। दरअसल इस वक्त हम indore की kaji ki chal में खड़े हैं और ये kaji ki chal वो चाल है जहां पर कई सारी प्रेतावाधित जो हवाएं हैं वो देखी गई है, वो महसूस की गई है और सिर्फ देखी या महसूस नहीं की गई है, उसका जो हश्र है वो भी यहाँ के लोगों ने देखा है। दरअसल ये वो kaji ki chal है जहाँ पर कई सारी किशोरियों ने जलकर अपनी जान दी है। क्यों दी है, कैसे दी है, किसी को कुछ नहीं पता और ना ही आज तक कभी उसके बारे में कोई कोई भी सुराग जुटा सका है। लेकिन ये वो kaji ki chal है जहाँ पर कई सारी लड़कियाँ जो कि बाईस साल से कम की उम्र की थी, काफ़ी सुंदर हुआ करती थी और आ, कुछ भी उन लोगों के अंदर ऐसी परेशानियाँ या देखी देखी नहीं गई या बीमारियाँ देखी नहीं गई, लेकिन वो वो लड़कियाँ जो थी वो शिकार हुई यहाँ की काली हवाओं की, बुरी हवाओं की, और उसके बाद उन लोगों ने अपनी जान गंवाई है। मैं दिखाना चाहूँगी एक घर जो है वो जस्ट हमारे सामने हमें यहाँ पर नज़र आ रहा है। ये वो घर है जहाँ पर दो लड़कियों ने जलकर अपनी जान दी थी, मिट्टी का तेल डाला था। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये तो अब जंग खा गया है, जब से यहाँ पर आत्महत्या की गई थी तब से यहाँ पर कोई रह नहीं रहा है। लेकिन अगर हम देखें तो जलने के यहाँ पर कोई सुराग नहीं मिले गए थे, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर लड़कियाँ जिनको हवा थी वो लोग जले थे और उसके अलावा कोई भी यहाँ पर जले का सुराग भी नहीं मिला और ना ही कभी और मिल पाया है। उसी के साथ ये जो पतरा हम देख रहे हैं इसके पीछे यहाँ पर भी कई लड़कियों ने जलकर और किसी ने पेड़ से टंग कर फांसी लगाकर अपनी जान दी थी। लेकिन बात वही है कि आज तक कभी भी उसका कोई भी सुराग जो है वो नहीं जुटा पाए। कई तरह की सी बी आई की जांच हुई, कई तरह की पुलिस की जांच हुई, लेकिन आज तक इस पेड़ से टंग के जो लोग मरे हैं, यहाँ जल, जल के जो लोग मरे हैं, उनका कभी भी पता नहीं लगाया जा सका। और उसी के बाद यहाँ पर जो हवाएं थी, इस गली की जो हवाएं थी, उसे दूर करने के लिए यहाँ पर एक मंदिर भी स्थापित किया गया है, जो कि हम देख सकते हैं कि यहाँ पर मंदिर भी किस तरह से बनाया गया है ताकि यहाँ की जो बुरी हवाएँ हैं वो लोगों से दूर रहे। अगर हम देखें लेटेस्ट केस यहाँ का साल दो हज़ार पंद्रह का था। साल दो हज़ार पंद्रह में यहाँ पर एक लड़की ने जान दी थी और जान देने के बाद वो जब उसकी जांच की गई तो किसी भी तरह का कोई भी सुराग यहाँ पर नहीं जुटा सका। जो लेटेस्ट केस था वो एक हिना नाम की लड़की का था और वो इस घर का था। हम आपको दिखाना चाहेंगे किस तरह से वो घर जो है आज भी यहाँ पर बना हुआ है और उस घर से वो निकल कर बाहर आई थी जलते हुए और जलकर जिस जगह हम फिलहाल खड़े हुए हैं वहीं खड़े होकर उसने जान गंवाई थी, जान दी थी। और जिसके बाद यहाँ के आस पड़ोसियों ने कई तरह के केसेस किए, कई तरह के यहाँ पर जांच हुई, पड़ताल हुई, लेकिन आज तक उस जांच पड़ताल का कोई भी सुराग जो है वो नहीं मिल सका, कोई भी तरह का निष्कर्ष नहीं निकल सका। और वो निष्कर्ष ना निकलने के कारण यहाँ के लोग जो हैं वो बड़े परेशान हैं। कई अभी भी ये जो चाल है यहाँ पर लोग रहते हैं और बड़ी संख्या में लोग रहते हैं, लेकिन बात वही है कि क्या था यहाँ की कहानी, किस तरह की काली हवाएँ थी, कोई कुछ कह नहीं सका। हमारे साथ यहाँ के कुछ लोग भी मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करके जानेंगे कि आखिरकार kaji ki chal का की कहानी क्या है, क्या हुआ है यहाँ पर। आपसे जानूंगी आंटी सबसे पहले क्या है यहाँ की कहानी। अगर हम देखें कई सारी ऐसी कहानियाँ हमने सुनी है कि यहाँ पर कई सारी लड़कियों ने जलकर अपनी जान दी है
यहाँ पे है ना, लड़की अच्छी रहती, खुश रहती, काम धंधा सब करती, माँ बाप का कहना भी सब सुनती, पर उन्हें कुछ ऐसा हो जाता है कि वो घासलेट डाल के आग लगा के मर जाती है। फिर आठ पंद्रह दिन बाद फिर देखते हैं, फिर दूसरी का भी यही होता है। तो ऐसे बारह चौदह लड़कियों ने ऐसा आत्महत्या करी है।
और सभी ने जलकर आत्महत्या की है मिट्टी का तेल डालकर।
हाँ, जलकर ही मिट्टी का तेल डाल के आत्महत्या करी, जलकर ही करी।
अच्छा, कई बार यहाँ पर पुलिस आई होगी, कई सारे इन्वेस्टिगेशन भी होंगे, कभी किसी चीज़ का निष्कर्ष निकला?
यहाँ पुलिस भी आती है, सब आते हैं, पर इसका कोई निकाल नहीं निकला अभी तक।
कोई निकाल नहीं निकला। आपसे जानना चाहेंगे क्या कहानी है kaji ki chal की, अगर हम बात करें तो क्या यहाँ पर आप लोगों ने कहानियाँ सुनी, क्या देखा है आप लोगों ने?
दो मेरे को तो बारह साल हुआ यहाँ आए हुए। मैंने एक केस देखा था, एक लड़की यहीं सामने रहती थी, जल के अचानक ही अच्छे बोलते बोलते जाके जल के और भागी। भगते देख के मैंने आवाज़ लगाई, मैंने ये क्या हो रहा है क्या हो रहा है। फिर ऐसे आठ दस केस हो गए, देखा है मैंने। और एसिड पी के भी शांत हुई थी एक लड़की, और कम से कम आठ दस केस हो गए। बस उसके बाद में एक होता है, आठ पंद्रह दिन निकलती, फिर दूसरा होता है, ऐसे करके फिर इसका यानी कोई हल ही नहीं निकलता है।
अच्छा, जब आपने देखा था तो उसकी हालत कैसी थी? क्या उसके अलावा और कोई आजू बाजू की चीज़ें जलती हुई देखी गई थी?
नहीं, सिर्फ वो खुद ही जलते हुए उसको ऐसा लग रहा होगा कि मैं जल रही तो भाग रही थी वहाँ से यहाँ तक, और फिर मैं जाके गिर गई।
अच्छा, वो सही में जली थी, मतलब आप लोगों को दिख रहा था?
हाँ, मैंने देखा था, देखा था ना खुद।
और उसके बाद आ, कुछ ऐसा केस वापस देखने को मिला है अभी कि नहीं?
नहीं, उसके बाद में नहीं देखा मैंने ऐसे।
अच्छा, कितने यहाँ पर पुलिस वुलिस आई होगी, कितनी चीज़ें निकली होगी, कभी कोई निष्कर्ष निकला है इसका?
नहीं, उसका तो कुछ नहीं है।
आपसे जानूंगी आंटी, क्या कहानी है यहाँ की, क्या हुआ है?
ऐसा है बस वो आगे बस ऐसा अचानक ही काम करते करते ऐसे लड़की कर लेती थी, ऐसा कुछ अपने को मालूम ही नहीं पड़ता कि।
आप काफ़ी समय से यहाँ रह रहे हैं, कितने लोगों को आपने ऐसे देखा है?
मैं तो सबको देखा, चालीसों को तो तो आठ दस को ही देखा पूरा।
आपने आठ दस लड़कियों को देखा है, सब छोटी लड़कियां ही थी?
हाँ, दस ग्यारह बारह चौदह
कभी कोई कारण पता चला कि ऐसा क्यों हुआ, क्यों लड़कियों के साथ ही ऐसा क्यों होता है?
कारण नहीं पता चला, बस यही अफवाह में उड़ाए कि बस ये हवा वगैरह बस ऐसा
नहीं पता।
एक गई तो एक को ले गई, एक गई तो एक को ले गई, एक गई तो एक को ले गई, ऐसे बस।
चलता रहा।
इसके अलावा कभी नहीं सुना कि किसी घर से परेशानी, कि कोई घर में परेशान करे कि किसी चीज़ से, कोई कभी नहीं बस।
अच्छा, ऐसा सुनने में आता है कि आत्माओं का यहाँ पर साया है जिसके कारण ये सारी जो घटनाएं वो घटित होती है, क्या ये सही है?
ये मैडम हाँ बोलते तो हैं, सुन के है, पर हमको तो आज तक नहीं दिखी। सब बोलते हैं कि यहाँ आत्माओं का वो है, पर ऐसा कुछ नहीं। बस लड़कियाँ बस अच्छी रहती, सब कुछ अच्छा होने का हंसी खुशी अपने से बात करते करते और कुछ कुछ खाते हुए भी जाएगी और अंदर जाएगी और घासलेट डाल के आग लगा के बाहर आ जाएगी।
और ये कितने बजे की घटना होती है ये जो होती है
ये ढाई बजे, हाँ ढाई बजे, शाम को सात बजे, रात को ग्यारह बजे, कोई एक बजे।
दिन में? तो जिस तरह से हम देख रहे हैं कई सारे केसेस हैं, ये जो घर से लास्ट केस जो है वो इस घर में दर्ज हुआ था। इसके जस्ट सामने एक दुकान भी है, हम उन दुकान मालिक से भी बात करेंगे और जानेंगे कि उन्होंने आखिर क्या देखा। क्या आपने देखा था ये केस होता हुआ?
जी मैम, मैं ऊपर था छत पे अपने, और यहाँ से एक लड़की आग लगा के निकली और दौड़ते हुए बस यहीं गिरी थी वो।
तो आ, कुछ निष्कर्ष निकला उसका, किस तरह से क्या यहाँ पर रिपोर्ट्स की गई, क्या क्या जांच?
पुलिस भी आई थी, जांच हुई थी, हॉस्पिटल भी गए थे सब पुलिस वाले और जांच वगैरह भी हुई, बाकी कोई निष्कर्ष नहीं निकला उसके बाद भी।
अच्छा, ऐसा बोलते हैं कि यहाँ पर हवाओं का साया है, बुरी हवाओं का, क्या ये सही है?
ये ये पहले बातें होती थी, बाकी अब ऐसा तो लगता नहीं पूरे kaji ki chal में कहीं भी कि कोई एक हवा वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं है।
तो कारण क्या मानेंगे इसको ऐसा होने का?
अब ये तो मैडम कुछ भी कह सकते हैं कि इसको इत्तेफाक भी बोल सकते हैं या कुछ हवा।
अठारह बार, बारह, दस बारह बार आप इसको इत्तेफाक का नाम देना चाहेंगे?
या तो मैडम या तो इस प्रशासन को देखना चाहिए, इसको प्रशासन को देखना चाहिए जो भी है।
आप लोगों ने शिकायत नहीं लगाई? यहाँ पर अभी भी ये चाल में बड़े संख्या में लोग रहते हैं, कभी शिकायत नहीं लगाई?
शिकायतें लगाई है, बाकी ध्यान नहीं देते मैडम प्रशासन में।
ध्यान नहीं देते हैं। आपसे भी जानना चाहेंगे भैया, आप भी यहाँ पर काफ़ी समय से रह रहे हैं, क्या आपने कोई केस देखा है इसके बारे में, कभी कोई देखा?
जी मैडम, ये जो लास्ट केस था ये मेरे सामने हुआ था। हम यहाँ पे गणेश उत्सव का बहुत अच्छा कार्यक्रम करते हैं। उस समय गणेश चतुर्थी की बात थी, जिस समय का, काम हुआ था। एक लड़की जल के यहाँ पे आके गिरती है। उस समय हम योजना बना रहे थे गणेश चतुर्थी के पंडाल के लिए, और अचानक से हम देखते हैं कि एक लड़की जल के यहाँ पे गिरती है। हमने उसका पता उसको हॉस्पिटल पहुँचाया, रिक्शे में हॉस्पिटल पहुँचाया। उसके बाद मालूम पड़ा कि ऐसा कुछ हवा वगैरह से आया था, क्योंकि पहले भी बहुत सारे ऐसे केसेस हो चुके हैं। उसके बाद से जो यहाँ के कार्यकर्ताओं ने, यहाँ के लोग हैं, समाज सेवी लोग हैं, उन्होंने बहुत सारे पाठ पूजन भी करवाए। और दो हज़ार पंद्रह से ऐसी कोई स्थिति नहीं बनी है यहाँ पे कि कोई लड़की जल के मरी है या फिर किसी कारण से मरी।
पर दो हज़ार पंद्रह के पहले दस बारह लड़कियों ने ऐसे अपने जल के जान दी है, जिसके बारे में हम लोग यहाँ पर सुन रहे हैं, सोच रहे हैं, समझ रहे हैं।
जी मैम, ये सच सच बात है। और पुराने लोगों से हमने सुनने में आया है कि अगर एक लड़की से जल के मरी थी, उसके आ, मतलब सपने में आके उन्होंने ऐसा उत्साहित किया, उसको ऐसे प्रेरित किया, उस कारण दबाव में आके उन्होंने ऐसा आत्मा जो होता है खेल।
हाँ, मतलब ये हमने भी सुना है, ये हमने भी जाना है कि है ना लगभग जो लड़कियां हैं उन लोगों पर किसी का साया होता है, कोई उन्हें प्रेशराइज करता है कि आपको जान देना है, आपको इस तरह से मरना है, और उसके बाद वो जो लड़की वैसा कदम उठाती है।
हाँ जी, ये हमने भी सुना, पुराने लोग जो आ, बहुत एज के हैं वो बताते हैं, आज भी बताते हैं, ऐसा बातें होती है कि पहले ऐसा होता था कि एक आत्मा आती थी किसी लड़की है, जो अच्छी लड़की है अठारह या उन्नीस साल की, जो अच्छी स्वस्थ है, खेल रही है, बढ़िया सबसे बातचीत भी कर रही है, वो अचानक से घर में जाती है और आग लगा के बाहर आ जाती है। तो ये कोई घटना नहीं है, ये हो भी सकता था कि सपने अपने में होता है ना कि मानसिकता सी हो जाती है कि इसने मुझे ऐसा बोला, सही में आत्मा होगी, और उस कारण फिर लड़कियां ऐसा कदम उठा सकती है।
अच्छा, तो कि, किस तरह से यहाँ की लड़कियों ने अपनी जान दी है? जैसे जलने का तो हमने सुना है, उसके अलावा क्या केसेस यहाँ पर हुए हैं?
आ, इसमें कुछ लड़कियों ने फांसी भी लगाई है और अधिकतर नब्बे परसेंट केसेस जलने के हुए हैं, कम से कम आठ से नौ केसेस जलने के देखे।
जल मतलब आठ से नौ केसेस जो है वो यहाँ पर जलने के हैं। ये वही kaji ki chal है जहाँ पर लोगों ने जलकर, लोग नहीं कहूँगी मैं, लड़कियों ने जलकर जान दी है। करीब दस से बारह लड़कियाँ थी जिन लोगों ने जान दी है। और ये जो केसेस हुए हैं ये लगातार हुए हैं और हमेशा दस से बारह दिन के अंदर जो लड़कियाँ होती थी वो जान देती थी। ये वही गली है जो हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर ऐसा कहा जाता है कि भूतों का साया है, आत्माओं का साया है, जिसके कारण लड़कियों को ऐसा कहा जाता है, उन्हें प्रेशराइज किया जाता है कि आपको इस तरह से जान देनी है। कई लोगों को कहा जाता है कि आपको मिट्टी का तेल डालकर जान देनी है, कई लोग फांसी लगाते हैं, कई लोग जहर खाते हैं। हालांकि अभी काफ़ी समय से जब से यहाँ पे मंदिरों का निर्माण हुआ है ऐसे केसेस होने बंद हो गए हैं। दो हज़ार पंद्रह के बाद अभी तक हाल में ऐसा कोई केस सुनने में नहीं आया, लेकिन उसके पहले हालांकि कई बार, काफ़ी बार ये जो केसेस है वो सुने हैं, कई लोगों ने देखे हैं, हमने उनसे भी बात की जिन लोगों ने यहाँ पर केसेस होते हुए देखे हैं। तो अब कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि पुलिस ने भी यहाँ पर जो है वो कार्य किए हैं। यहाँ पर अगर हम देखें सी I D जो है, मतलब इन्वेस्टिगेशन टीम्स भी आई हैं, उन लोगों ने भी कार्य किए हैं, उन लोगों ने भी जांच पड़ताल की, लेकिन आज तक कभी भी इस चीज़ का निष्कर्ष नहीं निकल पाया और ना ही अब लोग भी इसमें जुटाने के लिए कोशिश करें, क्योंकि सन दो हज़ार पंद्रह में आखिरी बार ऐसा कोई केस हुआ था, उसके बाद अभी तक तो ऐसा कोई केस नहीं हुआ है। आशा करते हैं आगे भी ना हो, लेकिन ये वो एक कहानी थी, ये वो एक जगह थी जो indore की सबसे डरावनी जगहों में से एक है, जहाँ से लोग निकलने में डरते हैं, गुजरने में डरते हैं। और हालांकि रात होने के बाद तो कई लोग उस जगह से, इस गली के बाहर से भी निकलने में डरते हैं। तो वो एक जगह थी जो हमने आपको दिखाई। इस तरह की जगह आपके सामने लाते रहेंगे। बने रहिए हमारे साथ। कैमरा पर्सन संतोष जटवंत के साथ मैं निहारिका शर्मा, Khabar Bebak, indore.